गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। एडुसेट प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है। मैं विमी गोयल, पीजीटी मैथमेटिक्स, आज आपके लिए लेकर आई हूँ इलेवेंथ स्टैंडर्ड की लिमिट एंड derivatives. तो अब तक हमने क्या पढ़ा, लिमिट क्या होती है, left hand limit, right hand limit क्या होती है, उसका हमने ग्राफिकली देखा कि लिमिट को कैसे सॉल्व किया जाता है। तो लास्ट लेक्चर के अंदर हमने यह भी सीखा कि डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन मेथड क्या था। लेकिन अब क्या है कि जब हमारे पास ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म आती है तो किसी फंक्शन की लिमिट को हम कैसे सॉल्व करें, क्योंकि जब भी डिनोमिनेटर में ज़ीरो आता है तो वो एक अनडिफाइंड टर्म बन जाती है। तो अनडिफाइंड टर्म को हमने सॉल्व कैसे करना है, तो इसके लिए अलग-अलग मेथड्स हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मेथड से।
जब भी किसी फंक्शन की किसी पॉइंट के ऊपर ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म आती है तो उसको इवेलुएट करने के लिए हमारे पास कई मेथड्स हैं, जिनमें फर्स्ट मेथड है फैक्टराइजेशन मेथड, सेकंड मेथड है सब्स्टिट्यूशन मेथड, थर्ड मेथड है रैशनलाइजेशन मेथड, और इनके अलावा एक ऐसा मेथड है जब हमारे पास x की पावर n माइनस ए की power n divide by x minus a form आती है। तो ऐसे फॉर्म के लिए हम कौन सा फार्मूला यूज़ करेंगे और इन सभी मेथड्स को हम कैसे और कब अप्लाई करेंगे, उसके लिए हम स्टार्ट करते हैं फैक्टराइजेशन मेथड से। ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म की सिचुएशन में हमारा फर्स्ट मेथड है फैक्टराइजेशन मेथड।
इसको हमने कब और क्यों अप्लाई करना है, तो चलिए देखते हैं। अब हमारा जो फंक्शन है इसको हमने सॉल्व करना है x की वैल्यू टू के लिए। तो अगर हम डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन मेथड अप्लाई करते हैं तो हमारे पास ये क्या आ जाता है, ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म, क्योंकि टू का स्क्वायर फोर होता है तो फोर माइनस फोर भी ज़ीरो होगा और नीचे जो डिनोमिनेटर है वो भी हमारा ज़ीरो आ रहा है। तो यानी कि डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन मेथड अब हम इसमें अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि आंसर जो हमारा बनेगा वो ज़ीरो बाय ज़ीरो होगा and that is undefined term. हमने ऐसा कोई भी स्टेप नहीं लेना जब हमारे पास डिनोमिनेटर ज़ीरो आई। तो इसीलिए जब हमारे पास ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म बनती है तो अब हमारे पास x टेंड्स टू टू यानी कि x माइनस टू जो है ये न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का एक कॉमन फैक्टर होगा जिसको हम कॉमनली लेकर कैंसिल कर सकते हैं। यानी कि ये जो हमारी ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म है इसको हम एलिमिनेट कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे, देखिए जो हमारा न्यूमरेटर है अगर उसको आप ध्यान से देखें एक्स स्क्वायर माइनस फोर उसको हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर, तो ये हमारी वो फॉर्म बन रही है a square minus b square. तो a square minus b square के दो फैक्टर्स होते हैं, a plus b, a minus b. तो ये जो हमारा x minus two है, that is a common factor of numerator and denominator which is giving zero by zero form. तो इस कॉमन फैक्टर को हम कैंसिल कर देंगे। अब हमारे पास एक पॉलिनोमियल बचती है x plus two. तो इस x plus two में x की वैल्यू जो टू है इसको हम डायरेक्ट सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, क्योंकि अब डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन मेथड अप्लाई करने पर हमारा जो ये फंक्शन है या इसकी वैल्यू जो आ रही है वो एक फाइनाइट वैल्यू आ रही है, अनडिफाइंड नहीं आ रहा। तो यहाँ हम फैक्टराइजेशन मेथड इसीलिए अप्लाई किया क्योंकि हमारे पास क्या बन रही थी, ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म, यानी कि x tends to to से हमारे पास जो फैक्टर निकलता है x minus two, ये न्यूमिरेटर का और डिनोमिनेटर का एक कॉमन फैक्टर है। तो हमें न्यूमिरेटर के फैक्टर्स बनाने होंगे इस क्वेश्चन के अंदर। तो न्यूमिरेटर के फैक्टर्स हम बना सकते हैं या फिर हम ये भी कर सकते हैं कि जो x minus two है इसके साथ जब हम न्यूमिरेटर को डिवाइड करेंगे तो हमारे ये दो फैक्टर्स बन जाते हैं x plus two और x minus two.
कई स्टूडेंट्स को फैक्टराइज करना नहीं आता या उनको काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड लगता है कि या फिर उनको ये लगता है कि ये टाइम कंज्यूमिंग है। तो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए एक ऐसा मेथड भी है जो इजी भी है और उसमें कहीं भी फैक्टराइज करना नहीं पड़ता। तो वो मेथड है सब्स्टिट्यूशन मेथड। तो देखते हैं उसको भी हमने कैसे अप्लाई करना है।
हाँ जी, इसी फंक्शन को, इसी फंक्शन की जो लिमिट है x tends to to के लिए हमने सॉल्व करना है एक डिफरेंट मेथड से, that is substitution method. Direct substitution method अलग है और सब्स्टिट्यूशन मेथड अलग है। जब हमें फैक्टराइजेशन मेथड अप्लाई करना ना आए या फिर फैक्टर्स बनाना ना आए तो हम ये मेथड भी अप्लाई कर सकते हैं। तो उसका प्रोसीजर क्या है, हमारे पास लिमिट क्या है x tends to to, तो यहाँ हम x की वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करेंगे टू प्लस एच के साथ और लिमिट हमारे पास x tends to to है और x की वैल्यू क्या है टू प्लस एच, तो ये वैल्यू टू को अप्रोच करेगी। तो यहाँ से हम ये कहेंगे कि जो h है उसकी वैल्यू ज़ीरो को अप्रोच करेगी। अब x की वैल्यू टू प्लस एच इस लिमिट के अंदर हम फंक्शन के अंदर रिप्लेस करेंगे, लिमिट हमारी चेंज हो जाएगी एच टेन टू ज़ीरो में, और एक्स स्क्वेयर, एक्स स्क्वेयर का मतलब टू प्लस एच का square minus four divide by, अब क्योंकि डिनोमिनेटर में हमारे पास क्या है एक्स माइनस टू, तो यहाँ पर भी एक्स की वैल्यू को सब्सटीट्यूट करेंगे विद टू प्लस एच। अब डिनोमिनेटर में ये टू और ये टू सब्ट्रैक्ट हो रही है, ज़ीरो आ जाएगा, और डिनोमिनेटर में हमारे पास क्या आ रहा है टू प्लस एच स्क्वेयर, तो यहाँ पर हम फार्मूला अप्लाई करेंगे A plus B whole square. इसका फार्मूला होता है A square plus two A B plus B square. तो ये फार्मूला जब हम अप्लाई करते हैं तो हमारे पास टर्म्स आती हैं four plus H plus four H, sorry H square आएगा, minus four divide by H. तो ये फोर और ये फोर कैंसिल हो जाएंगे। न्यूमिरेटर में आप देख रहे हैं हमारे पास दो टर्म्स आ जाती हैं H square plus four H, तो यहाँ से हम एच कॉमन ले रहे हैं तो न्यूमिरेटर में दो फैक्टर्स बन जाएंगे H into H plus four, division में भी हमारे पास एच है तो ये एच और ये एच कैंसिल हो जाएंगे। अब एच की वैल्यू हम डायरेक्ट सब्सटीट्यूट कर सकते हैं ज़ीरो, तो zero plus four answer is four. तो जब हमने फैक्टराइजेशन मेथड अप्लाई किया तब भी हमारा आंसर फोर आया था, और जब हमने सब्सटीट्यूशन मेथड अप्लाई किया तब भी हमारा आंसर सेम आया। तो देखिए कोई भी आप मेथड अप्लाई करें आंसर हमारा सेम ही आएगा। अगर आपको फैक्टराइजेशन मेथड इजी लगता है तो आप वो अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज सब्सटीट्यूशन मेथड भी इजी है।
कभी कभी हमारे पास कुछ ऐसी टर्म्स आ जाती हैं जब हम न्यूमिनेटर या डिनोमिनेटर को फैक्टराइज नहीं कर सकते, यानी कि हमारे पास जीरो बाई जीरो फॉर्म तो होती है लेकिन फैक्टराइजेशन मेथड अप्लाई नहीं कर सकते, तब क्या करेंगे? देखिए तब कई बार ये होता है कि न्यूमिनेटर या डिनोमिनेटर में हमें नजर आता है अंडर रूट की फॉर्म, यानी कि इरेशनल फंक्शंस होते हैं, तब हम अप्लाई करते हैं रैशनलाइजेशन मेथड। तो इसको हमने कैसे अप्लाई करना है देखते हैं।
रैशनलाइजेशन मेथड कब अप्लाई करना है? जब फैक्टराइजेशन मेथड अप्लाई ना हो तब हम देखते हैं कि क्या इसके ऊपर रैशनलाइजेशन मेथड लगाया जा सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जब इस क्वेश्चन के अंदर हम X की वैल्यू वन को डायरेक्ट सब्सटीट्यूट करते हैं तो हमारे पास वैल्यू क्या बन जाती है? One plus one in under root minus root two divide by one minus one. तो ये हमें देता है ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म, यानी कि इस क्वेश्चन को हम डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन मेथड से सॉल्व नहीं कर सकते, लेकिन इस क्वेश्चन में हम फैक्टर बनाकर भी इसको हम सॉल्व नहीं कर सकते, क्योंकि ये हमारे पास अंडर रूट की फॉर्म में है। तो जब भी अंडर रूट फॉर्म आती है तब हम अप्लाई करते हैं रैशनलाइजेशन मेथड। तो रैशनलाइजेशन के बारे में हमने नाइन्थ और टेंथ स्टैंडर्ड में भी पढ़ा। कैसे किया जाता है, जब हमारे पास कोई एक फैक्टर ए प्लस बी या फिर ए माइनस बी के फॉर्म में हो, तब उसको हम मल्टीप्लाई करते हैं। अगर तो ये फैक्टर है तो उसको मल्टीप्लाई करते हैं A minus B divide by A minus B, और अगर ये इस टाइप का हमारे पास कोई फैक्टर है तो उसको मल्टीप्लाई करते हैं A plus B divide by A plus B. तो ये है रैशनलाइजेशन प्रोसीजर। तो इस क्वेश्चन में भी हम क्या करेंगे, क्योंकि न्यूमरेटर के अंदर हमारे पास अंडर रूट फॉर्म है, x प्लस वन के ऊपर अंडर रूट है, minus root two divide by x minus one, तो इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे x plus one plus root two divide by x plus one in under root plus root two, क्योंकि जो हमारा न्यूमरेटर है क्वेश्चन के अंदर वो हमारा ए माइनस बी की फॉर्म में है, जिसको हमने मल्टीप्लाई किया है A plus B divide by A plus B, ताकि ये हमारे पास फॉर्म आ सके A square minus B square divide by A plus B. तो जब हम न्यूमरेटर में टर्म्स को देखते हैं तो हमारे पास एक फैक्टर है ए माइनस बी, दूसरा फैक्टर है ए प्लस बी, जिसमें ए की वैल्यू क्या है x plus one in under root और बी की वैल्यू क्या है रूट टू। तो यहाँ पर हमारे पास फॉर्मूला क्या लगेगा, A square minus B square. अब जो डिनोमिनेटर है वो हमारा सेम ही रहेगा, तो डिनोमिनेटर में हमारे पास दो फैक्टर्स आ जाएंगे मल्टीप्लाई की फॉर्म में। अब जो हमारा अंडर रूट है और उसके ऊपर स्क्वायर है, ये टर्म्स कैंसिल हो जाती हैं अंडर रूट और स्क्वायर्स। तो न्यूमरेटर में हमारे पास क्या आ जाता है, X plus one minus two, तो इसकी वैल्यू सॉल्व होकर आएगी x माइनस वन, और डिनोमिनेटर में भी हमारे पास एक फैक्टर है x माइनस वन। तो ये न्यूमिरेटर और डिनोमिनेटर में से ये जो फैक्टर्स हैं कैंसिल हो जाएंगे। अब हम डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन मेथड अप्लाई कर सकते हैं। X की वैल्यू वन को जब हम रिप्लेस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, वन प्लस वन का under root plus root two and that is equal to one by two under root two. अब आप आगे चाहे आप इसको रैशनलाइज करें या ना, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो चुका है। देखिए इस क्वेश्चन में आपने देखा कि जो हमारा न्यूमिरेटर है उसमें x plus one के ऊपर भी अंडर रूट है, टू के ऊपर भी अंडर रूट है, और इस क्वेश्चन में हमारे पास ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म भी बन रही है। तो ऐसे क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं रैशनलाइजेशन मेथड से, जिसमें हमने ये अलग-अलग केसेस देखे कि अगर तो a plus B है तो उसको मल्टीप्लाई करेंगे a minus b divide by a minus b, और अगर हमारा फैक्टर है a minus B की फॉर्म में तो उसको मल्टीप्लाई करते हैं a plus b divide by a plus b. तो इस तरह से रैशनलाइजेशन मेथड को अप्लाई किया जाता है।
अब हमारे पास एक ऐसा मेथड है जो इन सभी मेथड से अलग है, मतलब कि ना तो हम रैशनलाइजेशन मेथड अप्लाई कर सकें, ना हम सब्स्टिट्यूशन मेथड अप्लाई कर सकें और ना हम फैक्टराइज कर सकें। तो ऐसा कौन सा मेथड है? यानी कि जब हमारे पास ऐसी फॉर्म आती है limit x tends to a for x raise to power n minus a raise to power n divide by x minus a, तो इस फॉर्म को हम कैसे सॉल्व करेंगे? तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
हाँ जी, ये मेथड बिल्कुल अलग है, ना तो ये फैक्टराइजेशन मेथड है, ना ही ये सब्स्टिट्यूशन मेथड है, ना ही ये रैशनलाइजेशन मेथड है। जब भी हमारा फंक्शन ऐसे फॉर्म में होगा x raise to power n minus a raise to power n divide by x minus a, और लिमिट क्या होगी x tends to ए, तो ऐसे फॉर्म में हम डायरेक्ट रिजल्ट यूज़ करते हैं, that is n a raise to power n minus one. हमने सिर्फ ए की पावर n की तरफ फोकस करना है, तो उसका रिजल्ट जो है वो कैसे लिखा जाता है, n power आगे मल्टीप्लाई में आ जाती है और a की जो पावर है वो वन सब्ट्रैक्ट हो जाती है। तो इस रिजल्ट को हम क्वेश्चन के अंदर कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसकी मैं एक एग्जांपल ले लेती हूँ। मान लेते हैं हमारे पास है limit x tends to two, X cube minus eight divide by x minus two. तो कई बार तो हमारे पास जो ऐसी फॉर्म है उसके अंदर फैक्टर्स भी पॉसिबल होते हैं बनाने, लेकिन कई बार जो पावर्स हैं, जैसे यहाँ पर x की पावर थ्री है, लेकिन अगर ये पावर्स हमारे पास फ्रैक्शनल हो, वन बाय थ्री हो, तो उसको फैक्टर मेथड से सॉल्व करना काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। लेकिन फ़िलहाल मैंने यहाँ पर एक पावर ऐसी ली है जो इसको आप फैक्टर मेथड से भी इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो इस मेथड से हम कैसे सॉल्व करेंगे? अब जो एट है इसको लिखा जा सकता है two raise to power three. तो अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ए की वैल्यू क्या है, टू है, और यहाँ पर भी हमारे पास ए की पावर एन यानी कि टू की पावर थ्री है। तो जब इस रिज़ल्ट को हम डायरेक्ट यूज़ करते हैं इस क्वेश्चन के अंदर तो हमारा रिज़ल्ट कैसा आएगा, टू इंटू पावर जो है हमारी मल्टीप्लाई में आ जाएगी आगे, और जो ए है यानी कि टू है इसकी एक पावर कम हो जाएगी। तो रिज़ल्ट हमारे पास क्या आएगा, three into two square and that is three into four equal to twelve. तो ये क्वेश्चन सॉल्व करने काफ़ी इजी हैं, लेकिन हमें ये रिज़ल्ट जो है वो याद रखना होगा। लेकिन ये रिज़ल्ट आया कहाँ से, इसको भी हम देखते हैं कि इसकी डेरिवेशन क्या है। हाँ जी, ऐसी फॉर्म में लिमिट को सॉल्व करने के लिए जब हम डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन मेथड अप्लाई करते हैं तो ये हमें देता है ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म। तो ऐसी फॉर्म में हमें ये इमीडिएट पता चल जाता है कि जो x माइनस ए है ये न्यूमिरेटर का भी एक फैक्टर होगा और डिनोमिनेटर का भी एक फैक्टर होगा। तो यानी कि जो हमारा न्यूमिरेटर है x की पावर n माइनस ए की पावर n, इसका एक फैक्टर तो हमारे पास आता है x माइनस ए। तो जब लॉन्ग डिवीज़न से हम x की पावर n माइनस ए की पावर n को डिवाइड करते हैं तो हमारे पास ये दूसरा फैक्टर आ जाता है x raise to power n minus one plus a into x raise to power n minus two plus a square x की power n minus one n minus three plus इसी तरह से हमारे पास लास्ट टर्म आ जाती है a raise to power n minus one. तो ये जो न्यूमिरेटर है इसकी वैल्यू ये जब हम लिमिट के अंदर लेते हैं तो ये हमारे पास क्या बन जाती है, x माइनस ए इंटू में ये पूरा जो हमारा फैक्टर होगा डिवीज़न में हमारे पास x minus ए है, तो ये common factor x minus a cancel हो जाता है। अब हम क्या करेंगे, x की वैल्यू जो a है डायरेक्ट सब्सटीट्यूट करेंगे, तो a की power n minus one plus a into a की पावर n minus two. इसी तरह थर्ड टर्म आएगी a square into a raise to power n minus three up till last term है एन माइनस वन। तो ये टर्म्स हमारी जो हैं सॉल्व होकर क्या बन जाती हैं, क्योंकि मल्टीप्लाई का रूल होता है कि अगर बेसिस सेम है तो पावर्स जो वो ऐड हो जाती हैं। पावर्स ऐड होने के बाद हर टर्म में हमारे पास ए की पावर एन माइनस वन आएंगी। अब ये टोटल कितनी टर्म्स हैं, ये हमारे पास है एन टर्म्स, तो इसीलिए इनकी जो एडिशन आएगी वो आएगी n into a raise to power n minus one. तो इस तरह से जो ये हमारी लिमिट है x tends to a for the function x raise to power n minus a raise to power n divide by x minus a, तो उसका ये जो रिजल्ट है n into a raise to power n minus one इस तरह से सॉल्व होकर आ रहा है। तो इस रिजल्ट को हम अलग-अलग क्वेश्चंस के अंदर यूज़ करें। इस मेथड से रिलेटेड एक एग्जांपल हम और ले लेते हैं ताकि ये मेथड आपको अच्छी तरह से अप्लाई करना आ सके। तो अब मैं ले रही हूँ limit z tend to one z raise to power one by three minus one और डिनोमिनेटर में है z raise to power one by six minus one. अब आप देख रहे हैं कि जो हमारा न्यूमिरेटर है या डिनोमिनेटर है, इसमें जब हम z की वैल्यू वन रिप्लेस करते हैं तो ये हमारी फॉर्म बन जाती है ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म। तो इसको हम डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन मेथड से तो सॉल्व नहीं कर सकते और इनके फैक्टर्स भी नहीं हम बना सकते, क्योंकि जो हमारी z की पावर्स हैं वो वन बाय थ्री है या फिर वन बाय सिक्स है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा इस मेथड से, लेकिन अभी भी हमारे पास जो न्यूमिरेटर है या फिर डिनोमिनेटर है, इनके डिनोमिनेटर्स में हमारे पास ये फॉर्म नहीं है x minus ए, यानी कि हमारे पास इन दोनों के डिनोमिनेटर में क्या होना चाहिए था, z minus one. तो अब हम क्या करेंगे, न्यूमिरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को हम डिवाइड करते हैं z minus one के साथ।
अब हम लिमिट को सेपरेट ले सकते हैं, क्योंकि हमारे पास ये डिवीज़न का एल्जेब्रा है। डिवीज़न का एल्जेब्रा क्या कहता है कि अगर हमारे पास लिमिट है f x upon g x के लिए तो हम लिमिट को सेपरेट कर सकते हैं। एफ़ एक्स की लिमिट अलग से ले सकते हैं और जी एक्स की लिमिट अलग ले सकते हैं। तो यहाँ मैं वन को पावर की फॉर्म दे रही हूँ, तो क्योंकि z की पावर वन बाई थ्री है तो वन की पावर भी हम ले लेते हैं वन बाई थ्री। अब इसका डिनोमिनेटर क्या है, z minus one. अब पूरे डिनोमिनेटर में हमारे पास लिमिट हमने सेपरेटली ले ली। Z की पावर वन बाई सिक्स है तो यहाँ पर वन की पावर भी मैं वन बाई सिक्स ले रही हूँ और इसके डिनोमिनेटर में है z minus one. अब हम ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर a क्या है, a हमारे पास जो ये न्यूमिरेटर में है इसमें a की वैल्यू है वन और n हमारे पास क्या है वन बाई थ्री। तो जो ये हमारा फॉर्मूला है वो फॉर्मूला होता है equal to n into a raise to power n minus one. अगर हमारी लिमिट है x tends to a for x raise to power n minus a raise to power n divide by x minus a, तो इसकी वैल्यू क्या होती है n into a a raise to power n minus one. अब पावर क्या है वन बाई थ्री, तो a क्या है वन, इसकी एक पावर हम कम कर देंगे। इसी तरह डिनोमिनेटर में भी हमारे पास जो पावर है वन बाई सिक्स है, तो वन बाई सिक्स में से एक पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएगी। तो अब आप देख रहे हैं क्योंकि वन की कितनी भी पावर लें वो वन ही आएगी, तो ये रिजल्ट हमारे पास आ जाता है one by three into six that is equal to two. तो देखिए इस क्वेश्चन के अंदर हमने x raise to power n minus a raise to power n divide by x minus a ये फॉर्म बनाकर इस क्वेश्चन को हमने सॉल्व किया।
हाँ जी, आज के लेक्चर में आपने देखा कि किसी भी लिमिट को हमने कैसे सॉल्व करना है। किसी फंक्शन की लिमिट के कई मेथड्स हैं, तो अलग-अलग मेथड्स के अंदर हमने फंक्शन की लिमिट को आज हमने सॉल्व करना सीखा। तो मुझे उम्मीद है कि आज का लेक्चर आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप अब बिना किसी हेल्प के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकेंगे। तो इसके बाद भी और काफ़ी कुछ है सीखने के लिए, तो हमारा नेक्स्ट लेक्चर देखना ना भूलिए, जिसके अंदर हम डिस्कस करेंगे किसी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की जो लिमिट है उसको हमने कैसे इवैल्यूएट करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।